तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्केट के बारे में। और मार्केट पे देखिए आज अच्छी खासी गिरावट हमको देखने को मिल रही है, लेकिन इस गिरावट के बाद आगे की क्या हमारी रणनीति होनी चाहिए, मार्केट की क्या दशा क्या दिशा रह सकती है, विद रीज़न हम यहाँ पर समझने वाले हैं। और एक स्टॉक मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ, उसको हम कवर करने वाले हैं, जहाँ पर एक बड़ी खबर आ रही है और क्यों इसमें हमको एसआईपी करनी चाहिए, विद रीज़न विद रैशनल आपके साथ डिस्कस करूंगा। एंड टेक्निकल चार्ट पे क्या लेवल्स हो सकते हैं उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा, इस वीडियो में हम काफ़ी सारी चीज़ें कवर करने वाले हैं, तो काफ़ी इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है, तो बिना स्किप करे देखिएगा। चलिए बात करते हैं मार्केट की। तो देखिए निफ्टी की बात करते हैं तो 220 पॉइंट से ज़्यादा निफ्टी में गिरावट देखने को मिल रही है और परसेंटेज टर्म्स में सवा परसेंट से ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है, और जो कि एक्सपेक्टेड भी था। हमने यहाँ पर उम्मीद करी थी कि आज के दिन मार्केट अच्छा खासा गिर सकता है और सुबह के सेशन में तो आई थिंक 400 पॉइंट्स के आसपास की हमको काफ़ी अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली थी निफ्टी में, लेकिन अभी रिकवरी हो चुकी है। गिरावट क्यों हुई? तो हमने जैसे कि परसों कवर किया था कि जो यूएस मार्केट है उसमें अच्छा खासा हमको जो है सेल ऑफ देखने को मिल रहा है। जितने भी इंडेक्स थे साढ़े तीन चार परसेंट के आसपास करेक्टेड थे और अभी इस टाइम भी जो डाउ फ्यूचर्स है, एस एंड पी फ्यूचर्स हैं, वो अभी भी हमको रेड में देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर अभी भी यहाँ पर प्रेशर है, मार्केट्स में हमको सेल ऑफ देखने को मिल रहा है। रीज़न, फेड जो चेयरमैन है पॉवेल चाचा जो है, उन्होंने काफ़ी नेगेटिव यहाँ पर कमेंट्री दी थी, हॉकिश स्टेटमेंट था उनका। इंटरेस्ट रेट यहाँ पर अग्रेसिव तरीके से बढ़ाई जा सकती है, उम्मीद लगा रहे हैं सबके सब अब यहाँ पर कि एक परसेंट तक हमको सितंबर में इंटरेस्ट रेट बढ़ती हुई देखने को मिल सकती है, तो उसकी वजह से ग्रोथ कॉम्प्रोमाइज़ होगी और उसी को मार्केट डिस्काउंट कर रहा है। और अभी अगर मैं बात करूँ डॉलर की, तो देखिए दोस्तों डॉलर 109 के पार जा चुका है और इनफैक्ट 110 को यहाँ पर टच करने वाला है, जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता हुआ नजर आ रहा है डॉलर। अगर मैं एक पैटर्न की बात करूं तो डॉलर इंडेक्स में अगर आप देखें डी एक्स वाई में, तो यहाँ पर एक kind of cup with handle pattern बनता हुआ नजर आ रहा है और यहाँ पर एक ब्रेकआउट की संभावना बनती हुई नजर आ रही है। तो यहाँ पर डॉलर और मजबूत होता हुआ हमको देखने को मिल सकता है। ट्रेजरी यील्ड्स यहाँ पर बढ़ती हुई देखने को मिल रही है और बॉन्ड मार्केट अगर मजबूत होगा तो इक्विटी मार्केट यहाँ पर कमजोर होगा, because bond market is an alternate to the equity, तो पैसा वहां से निकलता हुआ नजर आता है। अगर मैं रुपी की बात करूं तो देखिए 80 टच कर चुका है। जी हाँ दोस्तों, यूएसडी टू आईएनआर अगर हम देखें तो यहाँ पर 80 टच कर चुका है और as per reports, as per analyst 81 तक ये जा सकता है। तो जब रुपी वीक होगा तो डेफिनेटली ये कहीं ना कहीं एक नेगेटिव संकेत है। तो क्या ये जो रिकवरी है क्या यहाँ से सस्टेन करेगी? लेट्स सी, प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ पर थोड़े वॉलेटिलिटी तो हमको देखने को जरूर मिलेगी। बात करते हैं निफ्टी की, तो निफ्टी में देखिए कमजोर नजर आ रहा है। ऊपर की साइड से जो ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस है, अच्छा खासा जो रेजिस्टेंस अब है जो ये ब्रेकडाउन हो चुका है, जो ऐसे सपोर्ट काम किया ब्रेकडाउन हो चुका है। तो टेक्निकली बात करें तो निफ्टी आपको यहाँ पर अब 16,900 से सत्रह हज़ार के बीच में आता हुआ देखने को मिल सकता है। अब जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं, जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं, मीडियम टर्म ट्रेडर हैं, उन्होंने अपना स्टॉप लॉस ज़रूर यहाँ पर लगाया होगा, तो डेफिनेटली हो सकता है कई हिट भी हो गए होंगे। लेकिन जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं उनको यहाँ पर मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए, क्योंकि मार्केट की गिरावट के साथ यहाँ पर क्वालिटी स्टॉक्स करेक्ट हो रहे हैं। फंडामेंटली कोई इश्यूज नहीं है दोस्तों, यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिए, फंडामेंटली कोई इश्यूज नहीं है, मार्केट करेक्ट हो रहा है इसलिए स्टॉक करेक्ट हो रहे हैं। तो यहाँ पर आपके पास अगर पैसा पड़ा है तो उसको डिप्लॉय कीजिए, एसआईपी कीजिए, लमसम ना भी लगाएं तो यहाँ पर कुछ ना कुछ तो हमको ज़रूर खरीदारी करनी चाहिए। ये मान लीजिए आज हम हमको जो है सेल लगती हुई देखने को मिल रही है, गणेश चतुर्थी की सेल जो है पहले यहाँ पर लग चुकी है। अगर यहाँ से मार्केट रिकवर करता है तो चलिए हमने कुछ तो खरीदा है, नहीं रिकवर करता और गिरता है तो अच्छी बात है, हमने एसआईपी की है तो हम और एवरेज कर लेंगे। तो लॉन्ग टर्म वालों के लिए अच्छी बात है कि portfolio को और आप बड़ा कीजिए, क्वालिटी स्टॉक्स को एक्यूमुलेट कीजिए, क्योंकि अभी जो है रेड है मार्केट, portfolio रेड है, लेकिन जब हरियाली आएगी, जब मार्केट रिकवर करेगा, जो कि करना ही करना है, इसमें कोई शक ही नहीं है। हो सकता है मार्केट यहाँ से एक साल रिकवर ना करे, लेकिन 200% यहाँ से मार्केट जो है 2-3 साल में बहुत ऊपर जाता हुआ हमको देखने को मिलेगा। बिकॉज इंडिया की अगर ग्रोथ स्टोरी पे हमको यहाँ पर बिलीव नहीं है तो फिर हमारा इक्विटी में निवेश करने का कोई मतलब भी नहीं है। और इंडिया जैसी इकोनॉमी सबसे मजबूत इकोनॉमी अभी नजर आ रही है at this point of time emerging nations में भी, और कंपेयर कर लीजिए आप डेवलप्ड इकोनॉमीज के साथ भी। तो अच्छी क्वालिटी स्टॉक्स फंडामेंटली जो अच्छी कंपनीज हैं, डेट फ्री कंपनीज, मैनेजमेंट अच्छी कंपनीज, लीडर कंपनीज, उनको बाय करते रहिए। तो अच्छी बात है, गिर रहा portfolio, अभी portfolio को बड़ा कीजिए और फिर बाद में जब हरियाली आएगी ना तब देखिएगा क्या मज़ा आएगा। चलिए तो हो गई बात भैया यहाँ पर निफ्टी की एनालिसिस की। अब बात करते हैं कौन सा वो स्टॉक है। तो आज के दिन दोस्तों मैं कवर करूंगा यहाँ पर LTTS। जी हाँ दोस्तों, one and only LTTS E R N D space में बात करें तो सबसे बेहतरीन कंपनी। और आज की डेट में आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है हमको बहुत बड़ी खबर आती हुई देखने को मिल रही है। तो LTTS ने दोस्तों यहाँ पर आप देखिए कि पार्टनरशिप डील साइन की है BMW ग्रुप के साथ, और मल्टी ईयर डील है, छोटी मोटी डील नहीं है दोस्तों। देखिए 5 साल की डील है BMW ग्रुप के साथ, उनका पूरा इंफोटेनमेंट डोमेन ये जो है यहाँ पर वो जो है उनके लिए सोल्यूशन प्रोवाइड करने वाले हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पर BMW ग्रुप के साथ ही हुई डील। और BMW ग्रुप हम सभी को पता है कि एक लग्जरी ब्रांड है और पूरा इंफोटेनमेंट जो कंसोल होता है, पूरा जो एक तरह से कहते हैं जो सेंट्रलाइज्ड सिस्टम है गाड़ी का, वो यहाँ पर ये पूरा इंजीनियरिंग सोल्यूशन सर्विस जो है सर्विस प्रोवाइड कराने वाले हैं for the hybrid electric vehicles जो है। और अभी आपको पता होगा मैंने इसको थोड़े दिन पहले कवर किया था, अगर आप मेरे से जुड़े हुए हैं कंटिन्यू मेरे वीडियो देखते हैं तो मैंने कुछ टाइम पहले कवर किया था जब BMW ने यहाँ पर एक स्कीम, इनफैक्ट एक यहाँ पर अनाउंसमेंट किया था कि वो हीटिंग सीट्स के लिए यहाँ पर सब्सक्रिप्शन मॉडल यहाँ पर लॉन्च करने वाले हैं, जहाँ पर हीटिंग जो सीट्स होगी वो हीटेड होंगी और उसके लिए सब्सक्रिप्शन मॉडल लॉन्च करेंगे। तब भी मैंने कवर किया था कि E R N D solutions की प्रोवाइड जो है रिक्वायरमेंट यहाँ पर होगी और LTTS जैसी कंपनीज यहाँ पर फ़ायदे का जो है फ़ायदा उनका होता हुआ देखने को मिलेगा। और आज ये न्यूज़ आ ही रही है कि देखिए BMW के साथ इन्होंने पार्टनरशिप की है, तो पूरा जो डैशबोर्ड है, जो एक वो आप कहते हैं ना कि जो हमारा कंसोल होता है, जो एक टच स्क्रीन होता है, जो डिजिटल पैनल होता है, उसी से सारी चीज़ें कनेक्ट रहेगी। और आगे आने वाले समय में जो हम बात करते हैं कि इलेक्ट्रिक कनेक्टेड ऑटोनॉमस व्हीकल जो पूरा एक इकोसिस्टम है, वहाँ पर अच्छी खासी जो कंपनीज हैं, ठीक है, ईवी सेगमेंट में और E R N D space में, वो अच्छा करती हुई नजर आएगी, उनके पास बड़ी डील्स आती हुई नजर आएगी। और आज आप देख लीजिए पाँच साल की जो है मल्टी ईयर डील्स इनको मिल चुकी है, पूरा सॉफ्टवेयर एंड इंटीग्रेशन, पूरा ये पूरा एक जो है ये पूरी सर्विस सोल्यूशन यहाँ पर ये प्रोवाइड कराने वाले हैं। तो ऑटो सेक्टर की बात करें, चाहे आप एरोस्पेस की बात कर लीजिए, रेल सेगमेंट की बात कर लीजिए, LTTS के पास ऑलरेडी काफ़ी बड़ी डील्स पड़ी हुई है। टेलीकॉम हाईटेक की बात कर लीजिए, जहाँ पर ये जो है आई थिंक चिप्स भी डेवलप कर रहे हैं for the auto industry, five G में इनका इन्वेस्टमेंट है, रिपीट डील्स इनके पास आ रही है। सेमीकंडक्टर स्पेस में दो चार बड़ी डील्स इनके पास ऑलरेडी पड़ी हुई है। मेडिकल स्पेस में इनके पास बड़ी डील पड़ी हुई है। प्लांट इंजीनियरिंग में ऑयल एंड गैस जो कंपनीज हैं वो लगातार कैपेसिटी एक्सपेंशन कर रही है, अपने प्लांट को मॉडर्नाइज कर रही हैं, ऑटोमेट कर रही हैं with with you know using smart technologies. तो ये LTTS जैसी companies, E R N D जैसी company, E R N D company जो है यहाँ से बहुत बड़ी बेनिफिशियरी होती हुई नजर आएगी। इसीलिए एस I P stock है, लॉन्ग टर्म का नजरिया रखिए और इनमें एस I P कीजिए, क्योंकि हो सकता है शॉर्ट टर्म में ये स्टॉक हमको गिरते हुए नजर आए, बिकॉज अभी ग्लोबल यहाँ पर रिसेशंस की संभावनाएं बनती हुई नजर आ रही है। यूरोप, यूएस, यूके ये थोड़े से दिक्कत में है, तो इनमें शॉर्ट टर्म प्रेशर रह सकता है। लेकिन LTTS जैसी कंपनीज अभी आपको एक साल प्रेशर में रह सकती है, दो साल प्रेशर में, दो साल तो बहुत ज़्यादा बोल दिया मैंने, एक साल मान लीजिए मैक्सिमम, इससे ज़्यादा प्रेशर में नहीं रहेगी, क्योंकि इनके पास ऑलरेडी मल्टी ईयर डील्स पड़ी हुई हैं और जो इनके ऑलरेडी एग्जिस्टिंग क्लाइंट्स हैं दे आर सेइंग कि यहाँ पर हम अपनी जो E R N D spending है वो कंटिन्यू, जो हमने ऑलरेडी जो बजट जो एलोकेट किया हुआ उसके साथ हम कंटिन्यू करेंगे, तो ये जो है चलता रहेगा, ठीक है। और फंडामेंटली अच्छी कंपनी है तो, और जब हमको इतने करेक्शन पे देखने को मिल रही है ऑलरेडी, तो इसमें एसआईपी करते रहिए। हो सकता है गिरावट आ जाए करीब या उनतीस सौ तक भी हमको मिल जाए तो और एसआईपी करेंगे, क्योंकि फंडामेंटली अच्छी कंपनी है और यहाँ पर बॉटम हमको पता नहीं है तो हम एसआईपी करेंगे। तो एसआईपी करते रहिए दोस्तों, अच्छी कंपनी में एसआईपी करिए, कोई आपको जो है पैनिक नहीं होगा। पैनिक करेंगे तो फिर कुछ भी नहीं हो सकता, क्योंकि आज जिन्होंने सुबह पैनिक किया होगा अपने पोर्टफोलियो को बिल्कुल लाल में देखकर उन्होंने बेच दिया होगा, तो वो अभी आप पछता रहे होंगे कि यार क्यों बेचा, अच्छा खासा मार्केट रिकवर हो गया। तो ऐसा ही होता है, पैनिक में कोई भी डिसीजन लेंगे तो वो गलत होने के चांसेस 90% है। तो ठंडे दिमाग से काम लीजिए, एक एक स्टॉक खरीदिए, दो दो स्टॉक खरीदिए, धीरे धीरे एक्यूमुलेट कीजिए और कन्विक्शन पे अपना भरोसा रखिए। और LTTS की बात करें तो कंपनी की बात करें तो कंपनी के आप जो है एक चीज़ दिखाना चाहूँगा आपको, कंपनी का प्रमोटर होल्डिंग देखिएगा तो यहाँ पर देखिए 74% प्रमोटर होल्डिंग है, एफ I S के पास अच्छी होल्डिंग है, डी I S के पास अच्छी होल्डिंग है, पब्लिक के पास बहुत ही कम माल है। और E R N D space में अगर कंपनी मार्जिन अपने मेंटेन कर रही है। जून में भी अपने मार्जिन मेंटेन किए इन्होंने, विद अट्रिशन भी इनका बहुत ज़्यादा नहीं था। तो अगर ये मार्जिन मेंटेन कर रहे हैं और अगर आगे भी एक दो क्वार्टर में और मार्जिन मेंटेन कर लिए तो फिर ये स्टॉक आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा, ये जाएगा भैया आसमान की सैर करने। और E R N D space पे तो मुझे लगता है आपको ज़रूर निवेश करना ही चाहिए। टाटा एलेक्सी महंगी ज़रूर है लेकिन कंपनी बहुत अच्छी है, उसमें कोई डाउट नहीं है। तो अगर सस्ती में इन्वेस्ट करना है जो टाटा एलेक्सी जैसा रिटर्न बना के दे दे तो LTTS यहाँ पर अच्छा नज़र आ रही है। तो ये है दोस्तों कंपनी, उसके पीछे रैशनल क्या क्या यहाँ पर रीज़न है, टेक्निकल चार्ट पे क्या लेवल्स हैं। तो लेवल्स यही हैं, करंट मार्केट प्राइस पे बाय कीजिए, 200 डे मूविंग एवरेज के जो है आसपास चल रहा है, ठीक है, सॉरी 200 डे मूविंग से नीचे है लेकिन 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है, 2900 तक आता है तो इसमें और एसआईपी हम करेंगे। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और निफ्टी में गिरावट है, ये लॉन्ग टर्म निवेशक इसका फ़ायदा उठाइए। गिरावट का फ़ायदा नहीं उठाएंगे तो कब क्या बुल रन में निवेश करेंगे? जी नहीं, गिरावट में निवेश कीजिए और जब निफ्टी भाग रहा है, मार्केट भाग रहा है तो वहाँ पर चुपचाप बैठे रहिए, एंजॉय कीजिए। और जब 4-5% की गिरावट आ रही है स्टॉक्स में तो बाय कीजिए। आईटी स्टॉक्स बाय कर सकते हैं, आज अच्छी खासी गिरावट है, 3 साल का नजरिया जिसका है वो अच्छी आईटी कंपनीज में एसआईपी कीजिए। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, see you.